नमस्कार मित्रों, मैं ममता बाजपेयी भोपाल से। मेरी हरी भरी छत पर आपका स्वागत है। लीजिए मैं फिर हाजिर हूँ नए वीडियो और नई जानकारी के साथ। तो आज आप देखिए काफ़ी नुकसान हो गया है, तो आप न करें ये गलती जो मैंने की। अक्सर हम बाउंड्री वॉल पर गमले रखते हैं और बरसात आने पर आंधी और तेज़ हवाएं चलती हैं, तो हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि कौन से गमले बाउंड्री पर रखे रहने दें और कौन से हटा लें। बाउंड्री पर गमले रखने के कुछ नियम होते हैं। एक तो हमारी बाउंड्री वॉल चौड़ी होना चाहिए। मेरी बाउंड्री पर जहाँ ये गमले रखे हैं वो काफ़ी चौड़ी है, फिर भी ये गमला गिर गया। देखिए चंपा का पौधा है, काफ़ी ऊंचा है, तो जो पौधा बहुत ऊंचा होता है या जिसकी कैनोपी थोड़ी बड़ी होती है और तली सकरी होती है, देखिए काफ़ी चौड़ी वॉल है और जिस इसमें जो फ्लैट तली के पौधे रखे हैं, ये ये गमला बहुत भारी है और इसका जो पौधा है बहुत ऊपर नहीं गया, तो जो पौधे बहुत ऊंचे नहीं गए वो नहीं गिरेंगे। और ये जो दोनों गमले गिरे हैं, देखिए ये पौधा भी बहुत ऊंचा है और इसमें पौधे में इतना वज़न है, एक तरफ झुका हुआ वज़न है और गमले की तली भी बहुत चौड़ी नहीं है, तली सकरी है। ये देखिए एक अडेनियम का गमला भी गिरा है, इसमें भी यही है। तो आप जब बाउंड्री पर गमले रखे हैं तो आप बरसात आने से पहले या तेज़ हवाएं आती हैं, वैसे तो आप हमेशा ही बाउंड्री पर गमला रखने से पहले ये ध्यान रखें कि जिन गमलों में बहुत ऊंचा पौधा हो गया है वो तेज़ हवा में गिर ही जाएगा, चाहे फिर उसकी तली चौड़ी भी हो। फिर कोशिश करें कि जो पौधे बहुत हैवी बड़े-बड़े हैं और तली पॉट की सकरी है उन्हें आप हटा लें। देखिए इतनी तेज़ हवा थी कि ये मैंने एक जगह इकट्ठे रखे थे, बिखर गए। ये लकड़ियाँ जो गड़ाई थी सब टेढ़ी हो गई। तो आज मैं और भी कुछ ज़रूरी काम बताऊंगी। जैसे ही आंधी और पानी बरसात का मौसम आया है तो आप ये गमलों को बाउंड्री से हटा लें और हाँ, कुछ पौधों की कटिंग करना है और उन्हें कटिंग से मल्टीप्लाई करना है और उनका जो नया पौधा है उसे डेवलप करेंगे तो वो पुराने पौधे से अच्छा पौधा बन जाएगा। और ये बेलों का थोड़ा सा अपडेट देख लीजिए, इसमें ट्रू लीव आना शुरू हो गई है। अभी मेरा अरेलिया का पौधा है। आपके जो भी ऑर्नामेंटल प्लांट्स हैं वो गर्मियों में अक्सर ऐसे रूखे बेजान हो ही जाते हैं। अगर छत पर रखे हैं तब तो बहुत ज़्यादा, मेरे तो सारे हो गए और बहुत से पौधे इस साल मर भी गए। तो बस मैं क्या करूँगी, इसकी हार्ड प्रूनिंग करूँगी और जिस तरह एक उम्र दराज व्यक्ति से ज़्यादा स्वस्थ यंग बच्चा होता है, ठीक वैसे ही नई कटिंग अगर हम डेवलप करेंगे, जो भी पौधे कटिंग से लग जाते हैं उन सब की कटिंग आप इस मानसून के मौसम में लें। ये जून जुलाई अगस्त तक तीन महीने लगा सकते हैं।
और पुराने पौधे की हार्ड प्रूनिंग करें, उसकी ऊपर की तीन से चार इंच मिट्टी निकाल दें और फ्रेश मिट्टी भर दें। ऐसा करने से पौधा फिर से नई ग्रोथ ले लेगा, हेल्दी हो जाएगा। यदि आपका गमला साल दो साल से आपने रीपॉटिंग नहीं की है और आपको लगता है कि वो नीचे रूट बाउंड हो गया है, जब पौधा रूट बाउंड हो जाता है तो पौधे की ग्रोथ रुक जाती है। तो आप इसी समय पूरा गमला पलट दें, रूट्स की भी हार्ड प्रूनिंग कर दें और पॉट को या तो बड़ा पॉट पौधे को या तो बड़ा पॉट दे दें या फिर छोटे पॉट में ही नई मिट्टी के साथ आप लगा दें। तो देखिए अरेलिया की दो वैरायटी थी, वो मैंने ट्रिम कर दी हैं और अब मैं ये नोलिना पाम की भी कटिंग करूँगी। कटिंग तो मैंने बहुत सारे प्लांट्स की की है, पर सारे काम ऑन कैमरा नहीं हो पाते। मेरा आप ओवरव्यू जब भी देखेंगे तो आपको 10-12 गमले ऐसे देखेंगे जिनकी मिट्टी चेंज हुई है, रूट प्रूनिंग हुई है और ब्रांचेस प्रूनिंग भी हुई है और नई कटिंग्स भी डेवलप मैं कर रही हूँ। अब ये जो नोलिना पाम है, ये क्या है, वैसे हार्डी प्लांट है, इसको धूप में कोई दिक्कत नहीं होती, लेकिन इसकी जो ये टहनियाँ हैं, पत्तियाँ हैं, ये ज़मीन पर टच हो रही हैं, छत पर। छत बहुत गर्म होती है गर्मियों में, तो इनकी टिप्स बर्न हो गई हैं और ये अच्छी नहीं लग रही, तो बस मैं इनकी कटिंग कर दे रही हूँ। तो मेन तो वीडियो वीडियो मैंने इसीलिए बनाया कि दो काम आप ज़रूर कर लें। एक तो गलती ना करें, बाउंड्री पे जो गमले रखे हैं बरसात में आप हटा लें, और अगर बाउंड्री पर रख रहे हैं किसी भी सीज़न में तो बहुत ऊंचा पौधा हो जिसकी तली सकरी हो वो न रखें। और साथ ही आप जितने भी आपके ऑर्नामेंटल प्लांट्स हैं जो कटिंग से ग्रोइंग प्लांट हैं, उन सब की बस अभी आप कटिंग कर लें और नए पौधे बना लें, और फिर आपके पास दो से चार, चार से छः गमले हो जाएंगे। यदि आपके पास ज़्यादा होते हैं तो आप दूसरों को गिफ्ट भी कर सकते हैं या फिर आप पुराना पौधा हटा सकते हैं, और अगर ख़राब नहीं हुआ है तो तो आप रख लें, और ख़राब हुआ तो हटा सकते हैं। तो कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।